A sum of Rs. 7,930 is divided into 3 parts and given at loan at 5% simple interest to A, B, C for 2, 3 and 4 years respectively. If the amount of all 3 years equal, फिर से यहां पर equal की बात आ गई, तो यहां पर हम क्या करते हैं? Equal करने के लिए reverse करते हैं, चलिए. Total पैसा है 7, 9, 3, 0, यह तीन स्कीम पे आपका लगाया गया A, B, और C. Rate of Interest कितना है? 5%, Year है 2, 3, और 4. तो यहां पर Rate into Time को हम डारेक्ट यहां पर लिख लेते हैं, ठीक है? 5 into 2, तो A में कितना मिलेगा? 10. दूसरे में कितना है? 5 into 3, 15. और 3rd स्कीम 4 Year के लिए तो 5 into 4, 20. अधुकों यह तो आपका Interest है, प्लस, कुछना कुछ Amount होगा, तो यहां पर क्या होगा? हमेशा यहां पर जो Amount Invested होता, नहीं पता होता, 100 Let कर लेते हैं, तो यह Value कितनी बन जाएगी? यह 110 बनेगी, यह बनेगी 115, और यह बन जाएगी 120, तो आपके तीनों यहां पर Amount पता चल जाएगे, अब हम इनको क्या करेंगे? आपके डिवाइड करके देख लेंगे, यह सारे के सारे 5 से डिवाइड हो रहे हैं, यह आपका 22 हो जाएगा, 23 हो जाएगा, और यह 24 हो जाएगा, अब हमको इनको इंटरचेंज करना है, मतलब एक दूसरे के रिवर्स करना है, तो 22 में Value आएगी, इसका Multiply हो जाएगा, यहाँ पर क्या करेंगे, 24 हो जाएगा, 24 हो जाएगा, 24 हो जाएगा, 24 हो जाएगा, 25 हो जाएगा, लास्ट में आएगे, तो इसका Multiply, 22 हो जाएगा, 22 तूजा, 44, 44 और आपका 6, यह आपका बन जाएगा, 50, 506, आप देखो, टोटल अमाउंट के एक को हम इसको कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, जो यह वाला Value है, यह टोटल हम आड़ करेंगे, इसको टोटल आड़ करने पर कितना मिल जाएगा, 8 और 2, 10 और 6, 16, carry 1, 2 और 5, 1, 8, ठीक है, यह पर यह आपका 8 आजाएगा, और 5, 30, 15, तोटल वैल्यू आपकी इतनी बनेगी, अब यह वैल्यू हमारी equivalent हो जाएगे, किसके, यह वैल्यू हो जाएगी, इसके, यह हम बोल सकते हैं इसको, कि, 1 5 8 6 वाली value है 7 9 3 0 पूंचा क्या है A A की value पूंची है that means इसकी value पूंच रहा है तो 5 5 2 equal to कितना होगा 7 9 3 0 into 5 5 2 और divided में आपके पास आ जाएगा 1 5 8 6 ठीक है इसको यहाँ divide कर लीजे 2 से divide करते है 2 2 जा 2 7 जा 2 6 जा यहाँ पर आएंगे 2 7 जा और उसके बाद 2 9 जा 2 3 जा अब 7 93 से 7 93 डिवाइड होगा 10 times 10 into आप करोगे 276 10 into 276 तो answer आपको मिलेगा कितना 276 और 1 0 तो यह आपका finally यहाँ पर option number d correct हो जाएगा आप